यार मेरा momos खाने का बड़ा दिल कर रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना आज घर पे momos बनाते हैं। समझ सकती हूँ आप लोग सोच रहे होगे इतनी ठंड के मौसम में कौन दो घंटे momos बनाएगा, बट ट्रस्ट मी मैं आज आपको फटाफट से बहुत ही सिंपल और ईजी वे में मार्केट जैसा momos बना के दिखाऊंगी।
तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर हमने ले लिया है डेढ़ कप मैदा। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे one tablespoon salt and one tablespoon oil. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे पानी ऐड करते रहेंगे हम लोग ताकि इसकी डो बनती रहे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो पे एक लाइक तो बनता है और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं। इस तरीके से आप भी डो बना लें और इसको आधे घंटे के लिए ढक के रख दें। इसके बाद चलते हैं दूसरे स्टेप की तरफ। यहाँ पर हमने ले लिया है एक पैन और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। अब ऐड करेंगे वन चॉप्ड अनियन। इसको अच्छे से सौते कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमने ऐड किया है वन चॉप्ड लहसुन। यहाँ पर हमने लिया है टू फिफ्टी ग्राम्स chicken कीमा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे। काली मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून, लाल मिर्च powder half tablespoon, one tablespoon salt and half tablespoon ज़ीरा पाउडर। इन सभी मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम ऐड करेंगे one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce और वन टेबल स्पून सिरका। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुक कर लेंगे जब तक हमारी chicken डन नहीं हो जाती। इसके बाद हमने यहाँ पर थोड़ी सी सब्जियाँ ली हैं जिसमें है गाजर, शिमला मिर्च और हरी प्याज। इन सब सब्जियों को हम अपनी chicken में ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमारी veggies and chicken almost done हो गई हैं, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर हमारी डो को हो गया है आधा घंटा और इसको अब हम निकाल लेंगे बाउल से। अब हम इसको नाइफ़ की मदद से हाफ कर लेंगे। अब हमारे पास जो है वो दो डो बन गई हैं। इस तरीके से हम एक और डो बना लेंगे।
अब हम इसको अच्छे से रोटी की तरह बेल लेंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है एक बाउल। इस तरीके से आप भी बाउल लेके इस शेप में काट सकते हैं। यहाँ पर हमने जो स्टफ़ तैयार किया था chicken और वेजीज वाला, अब वो हम इसमें डालकर इस तरीके से शेप दे देंगे। आपकी मर्ज़ी, आप जिस तरीके से भी शेप देना चाहें आप हमारे स्टेप को भी फॉलो कर सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपको कितना टाइम लगा बनाते हुए। इसी तरीके से हम सारे momos को बना लेंगे। और अब हम चलते हैं इसको फ्राई की तरफ। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे पैन में ऑयल, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना आपने इसमें। हमारे momos जो हैं वो नीचे से तैयार हो गए हैं, देखें गोल्डन ब्राउन हो गया है, मतलब नीचे से ये हमारे कुक हो गए हैं, ऊपर से भी रहते हैं। हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि स्टीम की मदद से हम ऊपर से इसको पका सकें और इसको ढक के रख दें। अगर आपको momos की चटनी की रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर देखें हमारे momos ऑलमोस्ट डन हो चुके हैं। अब हम इसको सर्व कर लेंगे थोड़ी देर में। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।